बच्चों, आज हम पार्ट्स ऑफ स्पीच के सबसे आखिरी सेक्शन इंटरजेक्शन, जिसे हम हिंदी में विस्मयादिबोधक कहते हैं, के बारे में आपको बताएंगे। Interjection is a word used to express some sudden feelings of the mind. यानी इंटरजेक्शन शब्दों का प्रयोग हम अचानक अपने मन में आने वाली भावनाओं को व्यक्त करने के लिए करते हैं। जैसे कभी-कभी हम बहुत खुश हो जाते हैं, कभी-कभी हम बहुत उदास हो जाते हैं, कभी-कभी हमको किसी काम के लिए शाबाशी मिलती है और कभी-कभी हम कुछ देख के एकदम से चौंक जाते हैं। तो बच्चों, इन सब भावनाओं को व्यक्त करने के लिए इंटरजेक्शन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। Such words or phrases are followed by an exclamation mark. इन शब्दों के बाद हम एक्सक्लेमेशन मार्क, जिसको हम विस्मयबोधक चिन्ह भी कहते हैं, लगाते हैं। जैसे हेलो, हाउ आर यू। इस वाक्य में हेलो के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लगा हुआ है, तो हेलो हमारा इंटरजेक्शन वर्ड है। इंटरजेक्शन में एक्सप्रेस यानी इंटरजेक्शन को हम निम्नलिखित प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं। सबसे पहले जॉय। जॉय मतलब खुशी को व्यक्त करने वाले शब्द कौन-कौन से हैं, जैसे हुर्रा, ग्रेट, वाओ। चलिए कुछ एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं। जब कभी हम कोई मैच जीत जाते हैं तो हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं, हम कैसे व्यक्त करते हैं? Hurray, we won the match, यानी हम मैच जीत गए। दूसरा example, wow you are looking so pretty, यानी तुम कितनी प्यारी लग रही हो। तो इन दोनों में हुर्रा, इसके बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है, और वाओ, वाओ के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है। तो ये दोनों ही हमारे इंटरजेक्शन वर्ड्स हैं जो खुशी को व्यक्त करते हैं, यानी जॉय को व्यक्त करते हैं। अब दूसरा है ग्रीफ या दुख को व्यक्त करने वाले words. Alas, oh my God, so sorry, oh no, how sad. ये सारे वर्ड्स जो हैं वो दुख को व्यक्त करते हैं। यहाँ पर बच्चों अलास का मतलब हाय, ओ माय गॉड का मतलब बाप रे, सो सॉरी का मतलब बहुत अफसोस, ओ नो का मतलब अरे नहीं, हाउ सैड कितने दुख की बात है। चलिए बच्चों, इसे भी हम आपको एग्जाम्पल दे के समझाएंगे। जैसे alas, he is no more, हाय अब वो नहीं रहा। दूसरा example, oh I am very sorry for that, यानी मुझे उसके लिए माफ़ कर दो। यानी जब हमसे कोई गलती हो जाती है तो हमको दुख होता है। तो ओह और अलास ये दोनों ही दुख को व्यक्त करने वाले यानी ग्रीफ को व्यक्त करने वाले शब्द हैं। अब बच्चों, सरप्राइज या चौंकने वाली भावनाओं को हम किन शब्दों से व्यक्त करते हैं, चलिए देखते हैं। What, amazing, is it, oh my God, my goodness. चलिए इसे भी एग्जाम्पल समझते हैं। What did he fail, यानी क्या वो फेल हो गया। इसमें व्हाट हमारे सरप्राइज को व्यक्त कर रहा है कि हमें बड़ा आश्चर्य हुआ कि कैसे वो फेल हो गया। दूसरा, ओह my God, where is my bike, मेरी बाइक यहीं खड़ी थी, कहाँ चली गई। तो बच्चों, व्हाट और ओ माय गॉड ये दोनों सरप्राइज को व्यक्त करते हैं कि जब व्यक्ति बहुत सरप्राइज हो जाता है, आश्चर्यचकित हो जाता है। इसके बाद बच्चों, मेकिंग अ मिस्टेक यानी गलती व्यक्त करने वाले शब्द। उप्स, सॉरी, इसको भी एग्जाम्पल से समझते हैं। Oops, I did not see you. जब आप किसी से टकरा जाते हैं तो आप क्या बोलते हैं? उप्स, मैंने आपको नहीं देखा। तो इसमें उप्स गलती या मिस्टेक व्यक्त करने का शब्द है। बच्चों, अब आपके लिए कुछ एक्सरसाइज। इसमें आपको इंटरजेक्शन वर्ड्स लिखने हैं।